बच्चों, आज हम पढ़ेंगे छठी कक्षा के सातवां पाठ। पाठ का नाम है साथी हाथ बढ़ाना। यह एक कविता है और इस कविता को साहिर लुधियानवी जी ने लिखा है। साथी हाथ बढ़ाने का मतलब क्या है? Friend please raise your hand. कवि अपने कविता द्वारा एकता और कठिन परिश्रम के बारे में बताता है। Through this poem the poet is explaining about unity and hard working. तो अब हम कविता पढ़ते हैं, ठीक है? कविता इस प्रकार है। साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला तक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना। साथी हाथ बढ़ाना। हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। फौलादी है सीने अपने, फौलादी है बाहें, हम चाहे तो चट्टानों में पैदा कर दे राहें। साथी हाथ बढ़ाना। अब हम कविता विस्तार से पढ़ेंगे, ठीक है? अब पहला पंक्तियां, साथी हाथ बढ़ाना। Friend please raise your hands. एक अकेला तक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना। If I do the heavy work alone, I'll be tired. थक जाना means tired. Okay. If I do the heavy work alone, अकेला alone, I'll be tired. मिलकर बोझ उठाना। Together we will lift the heavy things. We'll do the heavy work together. बोझ उठाना means भार उठाना। Okay, we will lift the heavy things together. So यहाँ टीम वर्क के बारे में बता बताते हैं कवि। टीम वर्क में काम करें तो क्या होता है? काम आसान हो जाता है, है ना? एक अकेला व्यक्ति भारी काम नहीं कर सकता। अगर हम मिलकर काम करें तो काम आसान हो जाता है। The work will be easier if we do the work together. हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। मेहनत वालों मीन्स हार्ड वर्किंग पीपल। मिलकर कदम बढ़ाया, इसका मतलब है together step forward. So when we hardworking people together, when we step forward to do a work, तो क्या होता है? सागर ने रास्ता छोड़ा। We could find way through the sea. सागर में भी हम रास्ता पा सकते हैं। We could find way through the sea. पर्वत ने सिर झुकाया। माउंटेन अपना सिर झुकाना, झुकाना means bend. Even the big mountain bend its head in front of the hardworking people. That is, they could climb the high mountain very easily. But it is possible only when we do the work together.
तो मेहनत वाले लोग, मेहनत करने वाले लोग, जब वो मिलकर कदम बढ़ाया, when they together step forward to do a work, they could find way through the sea. They could climb the big high mountain very easily. आगे कवि बताते हैं, फौलादी है सीने अपने, फौलादी है बाहें। फौलादी का मतलब है स्ट्रॉन्ग लाइक आयरन। सीना और बाहें, that is chest and shoulders. Our chest and our shoulders are strong like iron. Okay? हम चाहे तो चट्टानों में पैदा कर दे राहें। If we wish, we could create new ways through चट्टान. चट्टान means huge rock. We could create new ways through huge rocks because our chest and our shoulders are strong like iron. We are ready to do any kind of work, but it must be done in a unity because unity is strength. So friend, please raise your hands. Let's do the work together.